एक वॉक-इन-interview का नोटिफिकेशन आया है उत्कृष्ट विद्यालय प्रबंधन समिति जिला Balod की तरफ से। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं ज़ीरो period. ज़ीरो period के इस वीडियो में हम लोग उत्कृष्ट विद्यालय प्रबंधन समिति जिला Balod के एक walk-in-interview की बात करेंगे। ये walk-in-interview कुछ टीचिंग से संबंधित पदों पर है और 11 जनवरी की डेट पर ये नोटिफिकेशन इशू हुआ है। आप इस वीडियो में बने रहिए। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको कौन सी डेट पर उपस्थित होना है, क्या समय होगा और आपकी क्या योग्यता होनी चाहिए इस walk-in-interview में शामिल होने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। इस, अ, पीडीएफ में जो डॉक्यूमेंटेशन है उसको पूरा समझने का प्रयास। उत्कृष्ट विद्यालय प्रबंधन समिति जिला Balod के द्वारा जिले में संचालित स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय आमापारा Balod, डौंडी, डौंडी लोहारा, अर्जुंदा, गुरूर, देवरी बंगला, ये जो स्कूल्स हैं, जिन जगहों पर स्कूल हैं, वहाँ पर रिक्त शैक्षिक पदों के लिए योग्यताधारी आवेदकों का चयन walk-in-interview के माध्यम से किया जाना है। अब ये जो रिक्त पद हैं उनकी पूरी की पूरी जानकारी हम समझेंगे आगे, इसका निर्धारित जो अर्हताएं होंगी वो समझेंगे, नियम और शर्तें जानेंगे, साथ में पंजीयन और साक्षात्कार के लिए जो समय सारणी है उस पर भी चर्चा करेंगे। आपने अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। हम आगे बात करेंगे पद का नाम और विषय और उसकी साक्षात्कार तिथि की। सबसे पहले शिक्षक पद की बात करें। शिक्षक पद के लिए अंग्रेजी और विज्ञान दो विषयों में इसमें पद रिक्त हैं और दोनों ही विषयों के लिए 19 जनवरी को वॉक इन होना है और दोनों ही, अ, विषयों के लिए जो समय होगा 10 से 12 बजे तक का होगा, अ, पंजीयन का। मतलब आप वॉक इन में आने के लिए जो रजिस्ट्रेशन कराएंगे उसका टाइम होगा 10 से 12 बजे तक। फिर उसके बाद एक लिस्ट बन जाएगी। लिस्ट पर जो दावा आपत्ति होगी वो 1:30 बजे तक आमंत्रित की जाएगी। मतलब जो पात्र अपात्र जो भी डिस्क्वालिफिकेशन होगा, अगर आपको उस पर कोई क्लेम करना है या कोई भी दिक्कत आएगी तो उसके बारे में चर्चा हो जाएगी 1:30 बजे तक। और 2 बजे के बाद फिर आपका साक्षात्कार स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि इंटरव्यू का जो टाइम होगा वो 2 बजे का होगा, लेकिन प्रोसेस आपका शुरू हो जा रहा है 10 बजे से। इसके बाद हम बात करते हैं सहायक शिक्षक की, तो ये होगा 20 तारीख को। प्रोसेस लगभग इसका भी सेम है, लगभग क्यों कहूँ सेम ही है। 10 बजे आप रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करवा रहे हैं, उसके बाद 1:30 बजे तक आप लिस्ट में दावा आपत्ति प्रस्तुत कर रहे हैं और 2 बजे आप शामिल हो रहे हैं साक्षात्कार में। साक्षात्कार होगा कहाँ ये समझना है तो आपको उसका पता नोट कर लेना चाहिए। ये इंटरव्यू होगा स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट हिंदी माध्यम विद्यालय Balod, सरदार वल्लभ भाई पटेल मैदान, Balod, जिला Balod में। मतलब Balod स्थित जो सेजेस स्कूल है, स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट हिंदी माध्यम विद्यालय, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल मैदान है, वहाँ पर ये पूरा walk-in-interview होना है। अब आप समझ लीजिए पदों के विवरण को, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा जरूरी होगा आपके लिए।
सबसे पहले शिक्षक अंग्रेजी माध्यम में अंग्रेजी के विषय के लिए आप समझिए, एक पद अनारक्षित बैकलॉग है और एक पद अनारक्षित सहायक शिक्षक का है। ये दोनों अंग्रेजी माध्यम के हैं और अंग्रेजी के लिए हैं। पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये सहायक शिक्षक का वेतन है और पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये शिक्षक का वेतन है। और इन सब के लिए आपको मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अंग्रेजी माध्यम में संबंधित विषय में पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक, फिर बीएड और टेट, ये तीन चीज़ें आपको क्लियर करना है। अंग्रेजी साहित्य स्नातक स्तर पर होना ज़रूरी है अंग्रेजी विषय के लिए, और सहायक शिक्षक के लिए ये आपको केवल 50 परसेंट मार्क्स के साथ higher secondary school with TET ज़रूरी है। ये आपको मैंने बताया Balod के लिए। इसी तरह से डोंडी के लिए शिक्षक का एक पद है अंग्रेजी में, एक वो भी बैकलॉग है, योग्यताएं उसी तरह है जैसे पिछले में मैंने बताया था आपको। आगे तीसरा स्कूल है डोंडी लोहारा का, वहाँ पर अंग्रेजी का एक पद है शिक्षक का, और उसकी भी योग्यताएं और सैलरी आपको जैसा मैंने पहले बताया ठीक उसी तरह से है। फिर चौथा जो स्कूल है वो अर्जुंदा का है। यहाँ पर शिक्षक अंग्रेजी माध्यम में अंग्रेजी और विज्ञान दोनों के एक एक पद रिक्त हैं और दोनों की सैलरी वही है पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये, योग्यताएं उसी तरह हैं जैसे मैंने आपको पहले बताया था। गुरूर में शिक्षक अंग्रेजी माध्यम का एक पद है और इसका भी नियम पूरा वही है जो मैंने पहले आपके साथ डिस्कस कर लिया है। और डोंडी लोहारा में आपके पास एक पद है शिक्षक अंग्रेजी माध्यम के, ये भी अनारक्षित है, बैकलॉग पोस्ट है। तो इस तरह से ये आपके पूरे पदों का विवरण हो गया। आवेदन के लिए शर्तें आप वही हैं जो सामान्य तौर पर रहती हैं, इक्कीस से चालीस के बीच की आपकी आयु होनी चाहिए, अधिकतम आयु सीमा पैंतालीस वर्ष की होनी चाहिए और आरक्षण के जो नियम है वो लागू होंगे इस पर। और ये पूर्णतः संविदा पद है, किसी तरह के नियमित नियुक्ति की पात्रता इसके आधार पर नहीं होगी, ये आपको बता दी गई है। पूरी जानकारी आपको समझना है तो Balod dot G O V dot in में चले जाएं, वहाँ से इस प्रारूप को डाउनलोड कर लें और उसके बाद इसके बेसिस पे आप आवेदन करें। तो कुल मिलाकर के ये जानकारी थी Balod ज़िले की तरफ से जारी की गई, और आपके जानकारी के लिए मैंने ये जानकारी आपको जो दी है वो Balod dot G O V dot in पर उपलब्ध है। आप चाहें तो वहाँ फिर से जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह के इन्फॉर्मेशंस के लिए आप चैनल पर बने रहिए। हम आपसे फिर बात करेंगे, मुलाकात करेंगे। तब तक दीजिए इजाज़त। आप अपना ख्याल रखें, साथ में उनका ख्याल रखें जो आपका ख्याल रखते हैं। धन्यवाद।